ब्राइड भी है सनी भी है इसका मतलब यह आज हम अच्छे क्रिकेट के मूड में भी है फास बोलर्स के तो आज मुँ में पानी आ गया है इतनी घास है पिछ पे पता नहीं चलता है टेल्स दो कॉट है और विव गॉट है तो जीट के गेंदवाजी का फैसला जल्दी विकेट शटकाना चाहेंगे नहीं गेंदाज प्राइड हाँ और ना में टाइम बेस्ट नहीं किया बढ़िया रणिंग बिट्वीन दविकेट्स एक और नूबॉल ये एक्स्ट्रास बात में बहुत महंगे पड़ेंगे इस टीम को समय है गेंद को दर्शक दीरगा में भेजने का फ्री हिट का टाइम क्विक सिंगल पारी की शुरुवात अच्छे अंदाज गें तिरचे बल्ले से सीधा शॉट स्ट्रेट श्लॉग ये चौका नहीं संदेश है चौके से की शुरुवात है कि अच्छे जाने की कोशिश कोशिश ना कामियाब एक और चार दो से तीन भले दो तो मिल चुके क्या मिलेगा तीसरी गेंद पर एक और चौका कदमों का बहतुरीन इस्तमाल और गेंद को भेजा है हवाई यात्रा तक गेंद एकदम स्लॉट में और पार्क किया पार्किंग लॉट में छे रान बढ़िया जज़्जमेंट तेज रनिंग पढ़िया रंगबटोरा बल्ले बाजुन तिरचे बल्ले से सीधा शॉट बैट्समेन की गलती फील्डर की मस्ती मिल गया एक और विकेट फील्डिंग यूनिट की मदद के चलते मिली एक बड़ी सफलता इंदको साधारन बल्ले बाजी गिफ्ट में दे दी अपनी विकेट अपनी विकेट नहीं गवानी है यहां इनको तो फिर जस्ट गो बैक तो बेसिक्स यह लगता है बहुत दूर जाएगी गेंद बोलर का नुकसान बल्ले बाज का फाइदा अंपायर ने सिंगनल की है प्री हिट पहली गेंद पर छक्का इससे बहतर शुरुआत कहां है संभब सही ठकाने पर गेंद बल्ले बाज खामोश बहुत ही प्रभावशाली है यह मीडियम पेस गेंद बाज तिरचे बल्ले से सीधा शॉट स्ट्रेट स्ट्लॉग डाउन दा ग्राउंड पिक्चर परफेक्ट शॉट ना पड़ पाए ना जड़ पाए समस्या गंब बाज़ पाए ना जड़ पाए समस्या गंब अभी बल्ले बास के लिए तो अधि अधिन के लाइस पैडल सीध शॉट को जहां था फील्डर तौफे में दे गए अपनी विकेट अगर मैंने ऐसा किया होता तो अपने आप से पहुत ना इनको सिरफ अपना रोल अदा करने ना श्लू एंस्टेडी विंस दरेस लॉकिंग आउटकम छे रन मिलेंगे यहां पर स्लैम्ड अवा में गेंद को भेजा है बहुत दूर भेजा है यह दे कर जाएगी आधा दर्दन रन गेंद को स्टैंज में पहुचाया बोलर को कहा टाटा बाए बाए आपका ओवर्समाद् एक्सलेंट इनेंग्स विशाल का एटोटल का करना है पीछा तो शुरुवात से ही कभी होगी ताबड तोड़ बल्ले अधाज अच्छा तो अंजाम अच्छा आग्ट पार्ट टाइम बोलर को बुलाया गया है गेंद बाजी के लिए सूझ बूझ के बगड़ा इस गेंद को फिल्डर ने बल्ले बास के मन में है थोड़ी सी शंका अभी भी है खामोश इस बॉल को रोपना मुश्किली नहीं ना मुम्किन है मेरे दोफ और ये गई चार के पार अर यही कर रही है फिल्ड यूनित गिंद बाजी में ज़्यादा धार नजर आ नहीं रही अगर टीम को वापसी कर रही है तो कुछ बदलना होगा टाउं दग्राउंड सीधा शॉर्ट लेकिन कहलाएगा स्क्लॉक फिल्डर का बढ़िया थ्रो एक दम्स टम्स के उपर बल्ले बाजी टीम के लिए एक बढ़िया ओवर अपने नाखुनों को बचा के रखे ये थिलर होने वाला है रनप में ही थोड़ी सी गरबर थी कर गए थोड़ा सा ओवर स्टेप एक्स्ट्रा रन और एक्स्ट्रा गेन मिलेगी बल्ले बाजी टीम के और क्रीज में खड़े बल्ले बाज के लिए है अब ये फ्री हेट आख भी होगी है शुरुवात और दर्शक दीरगा में बहुत स अब ये शॉट आपको नहीं मिलने वाला प्रिकेट कोचिंग मैनुवल में फील्डर का बढ़िया थ्रो एक डंस टंस के ऊपर इस सिंगल के साथ की है पारी की शुरुवात फील्डर और गेंदबास का अच्छा ताल मेल बढ़िया थ्रो एक और नो बॉल ये एक्स्ट्राज बात में बहुत महेंगे पढ़ेंगे इस टीम को फ्री हिट का समय है लेकिन क्या समय बढ़िया बल्लेबास का स्टैंज में फील्डर नहीं होते वहीं से मंगवा लीजिए क्योंकि मिलेंगे छे बहुत ही घूपसूरत कवर ड्राइव चतुराई भरा मिश्रन गेंद बास को फिर नहीं मिला रूम खामोश वो है और स्कोर बोर्ड भी सूपब दूसरा कवर पे थी महीन सी दरार उसमें से जड़ दिया चार कवर ड्राइव इससे बहतर नहीं फूर्ती से भागना होगा अगर जीवित रहना चाहते हैं तो बॉल को ध्यान से देखा और बड़िया स्वीप का किया एग्जिक्यूशन सटीक थ्रो डिरेक्ट हेट बल्ले बाज खत्रे में अंत में मिली एक आसान सी जीत लेकिन सेलिब्रेशन आपको बता रही है कि इस जीत का महत वो पहचानती है ये टीम सामने वाली टीम ने नेस तनाबूद कर दिया आपकी टीम को कमाल की स्ट्राइकिंग देखी आज हमने इस बल्ले बाज